नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल iconic India में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं एक रुपये के एक ऐसे कॉमेमोरेटिव कॉइन की, एक ऐसे स्मारक सिक्के की जिसकी कीमत करीब सात हज़ार रुपये से लेकर आठ हज़ार रुपये तक जाएगी। क्या खास बात है उस सिक्के में, आज जानेंगे आज की इस वीडियो में विस्तार से। इस वीडियो को पूरा आप अंत तक देखें, बिना स्किप करें और बिना कट करें, क्योंकि अगर आप वीडियो को स्किप करके कट करके देखेंगे तो जानकारी मिलेगी अधूरी। फिर आप कमेंट सेक्शन में आकर बोलते हो ये सिक्का तो हमारे पास है, जबकि वो सिक्का आपके पास होता नहीं है। ना ही वो मिंट का सिक्का होता है आपके पास, ना ही वो उस टाइप का सिक्का होता है जो खास बात आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इसलिए वीडियो को अच्छे से समझने के लिए पूरा अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, ये जो एक रुपये का सिक्का आप देख रहे हैं, ये कॉपर निकल का है, छः ग्राम वजन का, और ये एक कॉमेमोरेटिव इशू है, एक स्मारक सिक्का है। इसका ओवर साइड का आप डिज़ाइन देखेंगे तो इस तरह के जो सिक्के आपने देखे होंगे, अंतर्राष्ट्रीय युवा वर्ष के सिक्के देखने को मिलते हैं इस तरह इस तरह के ओवर साइड से, और स्मॉल फार्मर छोटे किसान वाले सिक्के भी इस तरह के देखने को मिलते हैं, और भी कुछ कॉमेमोरेटिव सिक्के हैं जो इस तरह के देखने को मिलते हैं। तो ये एक कॉमेमोरेटिव इशू है, लेकिन ये है एक सात से आठ हज़ार रुपये कीमत का सिक्का। क्या खास बात है इस सिक्के में, वो पता चलेगा हमें जब हम इसको इनको पलटते हैं और देखना चाहेंगे इसको रिवर्स साइड से। अब आपको समझ में आया होगा ये सिक्का क्यों इतना खास है। यानी यहाँ पर इस सिक्के पर हमें कोई थीम नहीं दिख रही है, रिवर्स साइड हमें थीम दिखनी चाहिए। कॉमेमोरेटिव इशू सिक्का है, लेकिन यहाँ पर हमें ये लाखी एरर सिक्का दिख रहा है। ओवर साइड का इंप्रेशन पूरा रिवर्स साइड देखने को मिल रहा है। तो ऐसे सिक्कों को कहा जाता है लाखी एरर सिक्का। और ये सिक्का है एक वेरी रेयर कॉइन, क्योंकि ये कॉमेमोरेटिव इशू में है, ये कोई डेफिनेटिव इशू में नहीं है। तो मैंने आपको काफ़ी बार बताया है कि कॉमेमोरेटिव इशू में कोई आपको कोई खास सिक्का मिल जाता है, चाहे वो ओवरवेट सिक्का हो या उसमें कोई रोटेशन हो या इस तरह का कोई लाखी एरर सिक्का आपको मिल जाए, तो वो बन जाते हैं काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल और कलेक्टेबल। तो ये एक लाखी सिक्का है। हमें ये नहीं पता चल पा रहा है कि ये कौन सी थीम का सिक्का है या कौन सा स्मारक सिक्का है, क्योंकि सेम इंप्रेशन दोनों साइड ही देखने को मिल रहा है। ओवर साइड वाला इंप्रेशन भी रिवर्स साइड हमें देखने को मिल रहा है। दोस्तों, ऐसे सिक्कों की कीमत काफ़ी ज़्यादा होती है और ये सिक्का आम चलन से मिला हुआ है।
बाई मिस्टेक मिंट की तरफ से ऐसे सिक्के बाहर आ जाते हैं आम चलन में, सर्कुलेशन में, और जब ऐसे सिक्के मिलते हैं किसी कलेक्टर को तब पता चल पाता है ऐसे सिक्कों की क्या वैल्यू होती है। अगर किसी नॉर्मल व्यक्ति को सिक्के मिल जाए जो कलेक्टर नहीं है, जिन्होंने कॉइन पर स्टडी नहीं की है, तो उनके लिए बस ये एक नॉर्मल सा एक सिक्का होगा। क्या भाई दोनों तरफ अशोक स्तंभ दिख रहा है, उनके लिए बस यही होगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। वो इसकी वैल्यू भी नहीं आंक पाएंगे कि कितनी वैल्यू होगी। लेकिन ऐसे सिक्के जब एक कॉइन कलेक्टर को मिलते हैं, क्योंकि उन्होंने कॉइन पर स्टडी करी है, बारीकी से पता लगाया है कि कौन से एरर सिक्के होते हैं, कौन से लाखी सिक्के हैं, कौन से डाई शिफ्टिंग है, ऑफ सेंटर है। तो दोस्तों ये एक खास रेयर सिक्का है जिसकी कीमत सात से आठ हज़ार रुपये तक जाएगी। सिक्का काफ़ी अच्छी कंडीशन में है, सिक्के पर पूरी डिटेल दिख रही है और आम चलन से मिलता है सिक्का, लेकिन किस्मत वालों को मिलेगा ये आम चलन से। कॉमेमोरेट इशू में ऐसा कोई लाखी एरर सिक्का मिल जाए, वो भी आम चलन से, तो ये तो नसीब वालों को ही मिलेगा सिक्का। हजारों लाखों रुपए के अगर आपके पास इस तरह के सिक्के भी होंगे तब भी कोई गारंटी नहीं कि उनमें ये एक सिक्का भी आपको मिल जाए, क्योंकि मिंट की तरफ से बाय मिस्टेक ऐसे सिक्के सर्कुलेशन में आ जाते हैं, क्योंकि मिंट कभी ऐसे लाखी एरर सिक्के नहीं निकालते हैं सर्कुलेशन के लिए। बाय मिस्टेक ऐसे सिक्के टकसाल में मिंट में बन जाते हैं और ये सिक्के बाहर आ जाते हैं और ये सिक्के बिकते हैं फिर ऑनलाइन ऑक्शन में, कॉइन एग्जीबिशन में, कॉइन डीलरों के पास ये सिक्के देखने को मिलेंगे और इनका रेट जाता है सात से आठ हज़ार रुपये तक। तो ये है मेरे कलेक्शन का एक रुपये का कॉमेमोरेटिव इशू, एक स्मारक सिक्का, लेकिन लाखी एरर। समय समय पर मैं अपने कलेक्शन के ऐसे ही सिक्के आपको दिखाता रहता हूँ, लाखी एरर सिक्के, ओवरवेट सिक्के, ऑफ सेंटर रोटेशन सिक्के, ये सारे आपको दिखाता रहता हूँ और उनकी प्राइस वैल्यू भी आपको बताता रहता हूँ, ताकि आपको भी पता चल सके कि आपके पास जो सिक्के हैं उनकी क्या वैल्यू है और जानकारी के अभाव में आप उनको सस्ते या कम दाम में ना बेच दें, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो आम चलन से मेहनत करके सिक्के ढूंढते हैं, तो कम से कम उन सिक्कों की उनको अच्छी वैल्यू तो मिले, उनको पता चल पाए ऐसे सिक्के कितनी कीमत पर बिकते हैं। जानकारी के अभाव में काफ़ी लोग पाँच दस रुपये में ही कीमती सिक्का अपना बेच देते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं होता है कि कौन सी मिंट का, कौन सी ईयर का सिक्का महंगा है। वो बस बेचने की जल्दबाजी कर देते हैं। तो बेचने की जल्दबाजी से अच्छा है कि आप थोड़ा सा समय निकालें, अपने सिक्कों के बारे में पता चल लगाएं सिक्के की वैल्यू क्या होती है। अब जिसको ऐसे सिक्कों की जानकारी नहीं है उसके लिए लाखी एरर कोई मायने नहीं रखता है, वो तो दे देगा इसको सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये में। तो ये होता है, सिक्कों को बेचने से पहले सिक्कों की पूरी जानकारी निकालें, क्या वैल्यू चल रही है मार्केट में, हमारा सिक्का किस टाइप का एरर सिक्का है, उसकी पूरी छानबीन निकाल कर ही अपना सिक्का बेचें। वही सिक्के लोग बेचते हैं जिनको कोई सिक्कों से कोई खास लगाव नहीं होता या उनके पास एक्स्ट्रा सिक्के होते हैं या वो कॉइन कलेक्टर नहीं है। लेकिन मैंने देखा है ज़्यादातर जो लोग कॉइन कलेक्शन को सीरियसली लेते हैं वो कम बेचते हैं सिक्के।
आज की ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों मुझे नीचे कमेंट करके बताना कि आपके कलेक्शन में भी इस तरह के कोई लाखी एरर कोइन है कॉमेमोरेटिव इशू में या डेफिनेटिव इशू में। सभी के कमेंट रीड करूंगा, रिप्लाई करूंगा। आज के इस वीडियो को दोस्तों यहीं खत्म करता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।